Hello students, NEET examination centre पे आपको क्या लेके जाना है और क्या लेके नहीं जाना है, इस वीडियो में इसके बारे में बात करेंगे। ये सारी की सारी चीज़ें आप लोग एक बार ज़रूर देख लीजिए। शॉर्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपको ये सारी चीज़ें ले जानी है। साथ ही साथ आपको कमेंट सेक्शन में मैं तीन वीडियोस की लिंक पिन करूंगा, जिसमें आपको एनटीए की गाइडलाइंस, admit card का सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म कैसे फिलअप करना है और उसके साथ साथ आपको क्या ले जाना है, और तीसरा जो है वो आपका ड्रेस कोड क्या है, वो तीनों चीज़ें आप लोग एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि आपने साल भर प्रिपरेशन किया, कोई छोटी सी गलती आप लोग ना करें ताकि आपको एग्जामिनेशन सेंटर्स पे प्रॉब्लम फेस करनी पड़े। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पे अगर मैं आपके साथ बात करूँ आप क्या क्या ले जा सकते हैं, तो यहाँ पे आप एक पर्सनल ट्रांसपेरेंट वाटर बोतल अपने लिए ले जा सकते हैं। अगर बात करें कि जो एक फ़ोटोग्राफ जो आपको admit card में पेस्ट करनी है, पोस्ट कार्ड साइज हो और पासपोर्ट साइज हो, दोनों जो आपको वहाँ पे पेस्ट करनी है, और एक एडिशनल जो है वो आपकी अपनी पासपोर्ट साइज फ़ोटोग्राफ वहाँ पे लेके जानी है, जो कि आपकी वहाँ पे अटेंडेंस शीट में लगेगी। ये सेम वही फ़ोटो होनी चाहिए जो आपने नीट के admit card एप्लीकेशन फॉर्म जब फिल किया था तब आपने वहाँ पे अपलोड की थी। बात करें पर्सनल हैंड सैनिटाइज़र आपको लेके जाना है, और आपके साथ साथ जो admit card में आपको सेल्फ डिक्लेरेशन का जो फॉर्म दिया गया जिसमें आपको पोस्ट कार्ड साइज़ की जो फ़ोटो है वो आपको वहाँ पे लगा के ले जानी है, ये भी आपको लेके जाना है। अब यहाँ पे स्टूडेंट्स के मन में डाउट है कि जो आपका admit card का प्रिंट आउट आपको कलर निकलवाना है या फिर आप इसको ब्लैक कलर में, ब्लैक एंड वाइट में निकलवा के जा सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, admit card यहाँ पे क्लियरली लिखा है कि आपका जो क्लियर प्रिंट आउट होना चाहिए, मीन्स यहाँ पे आप लोग चाहें तो कलर निकलवा लें, लेकिन उसमें क्लियर प्रिंट आउट जो है वो आपका यहाँ पे होना चाहिए। बात करें कि जो सेंटर पर पहुंचने से पहले जो सेल्फ डिक्लेरेशन का जो अंडरटेकिंग वो आपको अच्छे से फिल करके, जिसमें पेरेंट के सिग्नेचर के साथ आपको वहाँ पे ले जाना है, ये आपको पहले से ही फिल किया हुआ वहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर्स पे ले जाना है। अब बात करें एक वैलिड आईडी प्रूफ में, तो वैलिड आईडी प्रूफ में आप कुछ भी ले जा सकते हैं, चाहे वो पैन कार्ड हो, ड्राइविंग लाइसेंस हो, वोटर आईडी कार्ड हो, क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट हो, admit card हो, या फिर रजिस्ट्रेशन कार्ड कार्ड हो क्लास ट्वेल्थ का, आपका पासपोर्ट हो, आपका आधार कार्ड जो हो विथ फोटोग्राफ, अगर आपका पास ई आधार कार्ड आप उसको ले जा सकते हैं, राशन कार्ड को ले जा सकते हैं, Aadhaar involvement number with photo, आप ये सब चीज़ें यहाँ पे ले जा सकते हैं। ये सारी की सारी चीज़ें आपको यहाँ पे ओरिजिनल लेके जानी है, इनकी जो है वो फ़ोटो कॉपीज़ आपको लेके नहीं जानी है। तो यहाँ पे सीधी सी बात है कि ऐसा नहीं है कि आप मोबाइल में लेकर उनको बाहर दिखा दिया कि ये हम ही और आपने बाहर रख लिया, फिर आप फ़ोटो कॉपी लेके गए, नहीं, आपको ओरिजिनल ही लेके जानी है और ओरिजिनल की ही वहाँ पर आपको रिक्वायरमेंट यहाँ पे पड़ेगी। अब स्टूडेंट्स के मन में एक छोटा सा डाउट और है कि जो एग्जामिनेशन सेंटर्स पे जो टाइमिंग है वो एग्जामिनेशन डे के शेड्यूल की बात करें कि एग्जामिनेशन डे में जो आपकी एंट्री है वो 11:30 AM से यहाँ पे शुरू हो जाएगी और लास्ट एंट्री जो होगी वो 1:30 PM पे यहाँ पे होगी। अब किसी स्टूडेंट्स का जो स्लॉट है वो यहाँ पे 11:30 का दिया गया है, लेकिन स्टूडेंट्स कह रहे हैं अगर हम लेट पहुँचेंगे, अगर ट्वेल्व थर्टी तक पहुँचे या फिर वन पी एम तक पहुँचे तो क्या एंट्री नहीं दी जाएगी। तो आपका वन थर्टी जो है वो आपका यहाँ पे लास्ट टाइम है, तो वन थर्टी तक आपको एंट्री यहाँ पे दी जाएगी। ये स्लॉट टाइम आपको कोविड की वजह से दिए गए। आई होप आपको वीडियो समझ में आई होगी, हर एक डाउट आपका क्लियर होगा। तो ये सारी चीज़ें आप लोग के पास ज़रूर ले जाइए, क्योंकि वहाँ पे अगर आप फोटोग्राफ वगैरह नहीं ले गए तो ऐसी कोई भी वहाँ पे व्यवस्था नहीं होगी और आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। तो हर एक चीज़ को यहाँ पे अच्छे से देख के एग्जामिनेशन सेंटर पे आप पहुँचें। All the best for your exam. Thank you.